नमस्कार दोस्तों यदि आपका जनम मंगलवार को हुआ है या आपके किसी करीबी का जनम मंगलवार को हुआ है तो आज यह वीडियो आपके लिए हैं क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे होते हैं मंगलवार के दिन जन्म लेने वाले लोग कैसी होती हैं उनके जीव लोगों के विशह में तो आईए शुरू करते हैं यदि आपका फाइदा नहीं हैं तो आप गलत बात बिलकुल स्वीकार नहीं करते हैं आप एक लगजरी लाइफ जीना पसंद करते हैं बहुत खुले दिल दिमाग के होते हैं सच जिन्दगी को जीना और जीतना पसंद करते हैं आप अपनी परशंसा सुनने के इतने शोकिन होते हैं कि कमियों से मुह फेर लेते हैं मार्केटिंग तो कोई आप से सीखे गंजे को कंगा भी बहुत सह सम्मान बेच कर आते दिक्कत है तो यह गुस्सा भाई गुस्से पर काबू नहीं पाते आप उग्र हो जाते हैं इसलिए कई बार आपकी नोकरी वैकारोबार इस गलत आदत का बुरा परभाव जेलता है सच कहें तो उग्र गुस्सेल पहद्दुर होना आपकी जिंदगी की पहचान है आप सच कहें तो लड़ ले मर ले पर रिष्टे नहीं तोड़ते रिष्टे निभाना जानते हैं हाँ रूठना मनाना यह पड़ी के लिए चलती रहती है आपके रिष्टों में शोपिंग करना बहुत पसंद होता है जादा तर समय मार्किट में बिताना पसंद होता है इतना कि दुकंदार भी आपके अच्छे दोस्त बन जाते हैं बेहत खर्चीले होते हैं यदि आप लड़की हैं तो बात ही क्या लड़कों की तरह लाइफ इस्टाइल होता है सच कहूं तो घर वाले भी बाहर वाले भी आपके लिए यह सोच रखते हैं कि यह बिटिया लड़के से कम नहीं जिन्दगी में फैसले लेने की बात आए तो खुद फैसले लेते हैं दोनों ही परकार के जातक लड़का हो या लड़की हो आपके जीने का एक तरीका होता है करके पच्चता ले सोच कर मत पच्चता आपका वेवाई जीवन काफी सुख में है रहता है बहुत सुन्दर जीवन साथ ही मिलता है तिक्कत क्या है छोटे मोटे जगडे जो चलते रहते हैं रूठना मनाना चलता रहता है और लड़ लेते हैं पर जादा देर नाराज नहीं रह पाते एक दूसरे से सच कहूं तो एक ऐसा रिष्टा जिसमें जितना लड़ो उतना प्यार बढ़ता है आप स्मार्ट नेचर के होते हैं आप चंचल दिमाग के होते हैं बाहर से कठोर दिखते हैं पर अंदर से चंचल इसलिए परोबकार कर ही देते हैं चंचल प्रवरती के कारण किसी चीज मे मन जल्दी ही उप जाता है एक दिक्कत की बात है इनके जीवन में परिशानिया पीछे नहीं छोड़ती एक बैट्समेन की तरह जिंदगी जीते हैं बोलर सामने हर गैंद एक नए अंदाज में फैटता है मतलब एक दिक्कत फेस करी उसके तुरंत बात दूसरी उसे फेस कि या फिर अगली दिक्कत अगली चुनूती कमाल देखिए फिर नए अंदाज से नई दिक्कत का सामना करते हैं आप सामने वाले की गल्तियां माफ कर देते हैं केवल रिश्टे निभाने के लिए पर एक सच्चाई है एक बार आपकी नजर से कोई उतर जाए तो उसे फिर आ कभी नहीं अपना थे आपको स्किन प्रॉलम मूं दाथ जबड़े की प्रॉलम अल्सर जिसका बड़ा रूप कैंसर भी होता है और बीपी की बीमारियां होने का खत्रा रहता है ध्यान रखो नहीं होंगी सब प्रॉलम्स रहता है खत्रा रहता है मैं यह नहीं कहता है यह हो तो एक बार जीवन में किसी तरह का नशा किया होता है चाहे चक कर ही देखा हो कि भाई कैसा होता है एक बार हाथ जरूर अपनाते हो मैं वो बोलता हूँ जो मेरी शोध है किताबों वाला ग्यान नहीं तभी तो मन करता है गुरुजी का चैनल ले कर ले सबस्क्राइब गजब बताते हैं कैसे पता चल जाता है नहीं ये सब खैद अगली बात भाई भगवान जी पर पूरा भरोसा रहता है कि नहीं गलत नहीं हो सकता भगवान जी है मेरे साथ हर छोटी से बात में भगवान जी तु देख लियो तेरा ही साहरा है बहुत याद करते हो आडंबरी पूजा नहीं करते कि बैठे हैं तीन चार पाँज गंटे सुबह चान टन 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 पूजा बज रही है नई अपने हर काम से पहले परवु स्मरण आपकी आदत होती है आप लोगों को एक अजीब सा डर रहता है कि मेरे हर्ट में दिक्कत हो रही है हर्ट में दर्द है आप सीने पे लखबग हाथ रखकर बैठते हैं क्यों डरते हो भाई डरो मत कुछ नहीं होगा बहम है यह आपका आप चोड़े कंधे वाले होते हैं गरदन पर मास ज़्यादा होता है उम्र के साथ शुरुवाती दोर में नि 30-35 का अकड़ा पार कर लेने के बाद गरदन पर मास ज़्यादा होता है आपके मन में एक ख्याल हमेशा रहता है पैसों के मामले में कि यार 2-4 कैसे हो जाएं 28-32 वर्ष के बीच आपकी उम्र के 28-32 वर्ष के बीच जीवन का कोई महत्मुन कारी है जरूर हुआ होता है जो आपको याद रहे एक अगला बड़ा सच आपके चहरे या मूपर दाने या किसी परकार का निशान जरूर होता है देख लो यदि आप लड़की हैं तो एक बार भाई से बड़ा विरोध जरूर होता है चाहे किसी की भी साइड से हो पर एक बार टकराव जरूर होता है एक अगली बड़ी बात बताता हूं आप निर्णे तो ले लेते हैं कि ठीक है मैं कर दूंगा या मैं कर दूंगी पर पूरा करने में बड़ी मुश्किल आती है खैर करतों देते हैं पर मन ही मन एक बात घर करती रहती है कि यार अच्छे फसे एक बात कहूं ये भी सच है जरा सोचना कि आपका जीवन साथ ही आपकी मनमानी के करण परशान रहता है भाई मनमानी आप ज़्यादा करते हूँ पता नहीं चलता जब रोज जीते हो जीते रहते हो पर आज सोचना क्यों इतनी उमीद करते हूँ कोई भी सो परसेंट परफेक्ट नहीं होता खैर यदि आप अभी नोकरी की उम्र सीमा में है तो अपना करी कैरियर, पुलिस, सैना नेता, खिलाडी के रूप में बनाओ उमीद करता हूँ पसंद आई होंगी ये सब बाते तो चैनल लाइक करें शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बैल आइकन हिट करें अल के साथ ताकि सभी नोटिफिकेशन्स मिलते रहें और कमेंट जरूर किया करिये क्योंकि आपके कमेंट एक लिखने का नया जनून दे दिये धन्यवाद खुश रहो